64 दिन से दादू पुर्नलवी नहर को लेकर यमुना नगर में लगु सची वाले के सामने धर्ना दे रहे किसानों ने आज सरकार के खिलाफ जम करना रिवादी की और सरकार को किसान विरोधी कहते हुए आने वाले चुनावों के परिणाम हुगतने की बात कही सत्र से पहले हर्यान सरकार में समाज़िक नयाय वसहकारिता मंतरी कृषिन बेदी द्वारा कुछ किसानों को लेकर मुख्य मंतरी से मुलाकात की नहर को बंद करने के निर्णे को सही बताया उस पर किसानों ने पलटवार करते हुए कहा कि किसान तो पिछले 64 दिन से धर्णे पर बैठे हैं और हमसे मिलने का तो मुख्यों मंतरी के पाथ समय ही नहीं है और मंतरी के साथ गए किसान जो की बीजेपी के समर्ज के हैं जारी रहेगा इसने किसानों के विरौध में इंही काम किया है प्रस्णों को जड़ने काम किया है पाटी रही लोग जो कल इस शुंप लजकिते दिश्यब्राने कारती अगर ऐसे ही से आकरिके कारिया करता थे सरकार के जो सिस्टम होता है वो अपने तरीके से चलता है ना कि लोग चलाते हैं सरकार को चुना है आगर ऐसी लोगों ने चलाना था किसानों ने चलाना था फिर सरकार का क्या मतलब था रही बात अगर किसान कोई किसाने एखलाफ जाता है तो वो किसानों का जैचन है किसानो मुख्या मंत्री के पास किसानों से मिलने का तो समय ही नहीं है कल से धरने में हर्याना की खाप पचायतों के मुख्य हमारे समर्थन में आ रहे हैं जिसके बाद इस सोई हुई सरकार को जगाने कले बड़ा फैसला लिया जा सकता है जिसके लिए खाप पचायत जानी जाती है फिर उसमें रेल ट्राक जाम करना हो चाहे रोड जाम करना हो उसे भी पीछे नहीं हटेंगे पर नहर को पुनह शुरू करा कर ही रहेंगे फिर लट्र बहुत प्रोग्राम करेंगे रहें अब जो चुटे वहां जाकर किसान पड़ने का ढूंग करते हैं अब तक हमारी भांगे निमाने जाते हैं और आखे भी हम सरकार का विरोध करेंगे और मुझे अभी पक्का पता नहीं है 12 तरीक को मेरे खाल से CM साब का यहां प्रोग्राम है हम उसका भी पूरा टट के विरोध करेंगा अगर CM साब यहां आते हैं हम उनको मंडी में निकूश रहे देंगे दोनों गेटों पर हम पूरी तरह से उनका विरोध करेंगे विपक्सी दल मुद्धा उठा रहे हैं सबसे बड़ा मुद्ध यही है उनके लिए और बढ़ चड़कर मुद्धा उठा रहे हैं लेकिन सरकार उनकी बात सुनना नहीं चाती उस मुद्धे पर बात नहीं करना चाती तो इसलिए उनको बाहर कर दिया गया अगर सरकार उनकी बात सुने तो उनकी बात सुननी चाहिए और फिर अपना डिसीजन दे अग्गे तो यही है कि हमारी यही प्लानिंग रहेगी कि दर ना इसी तरह जारी रहेगा और हम इन अंतर सरकार का विरोध करेंगे इसी बीच कल हमारे भी चरी आना पर देश से कहीं खापों के परदान हमारे बीच पहुंच रहे हैं वह दरने को समर्थन करेंगा और चार-पांस दिन तक लगातार यही हमारा समर्थन करेंगे विल्कुल ऐसे ही क्योंकि दो मिने से उप करदेंगे लेकिन हम अपनी मांगों को लेकर अडे रहेंगे और अपनी मांगों को फूरा करवा कर छोड़ेंगे यमुना नगर से सुमित अवरोई की रिपोर्ट लेडेस्ट नियोज और इंट्रस्टिंग कोमेडी और एंटेंबिन वीडियोस देखने के लिए सब्स्क्र करे हमारा यूट्यूब चानल नाशनल बास और लाइक करे हमारा फेस्बॉक पेज़ कीप लाइकेंग